मैं गई थी जूडियो उनका beauty section explore करने के लिए और मैं ये सब चीज खरीद कर आई हूँ इसमें nail paint, lipstick, lip gloss, highlighter और hair accessories है और ये सारे 100 rupees 199 each है इस वीडियो में मैं अपना personal experience share करने वाली हूँ कि मुझे ये जूडियो के products कैसे लगे और आपको ये खरीदने चाहिए या फिर नहीं सबसे पहले मैं use कर रही हूँ beauty blender ये 79 rupees का है और ये एक ही shape में available था वैसे मुझे teardrop shape जादा पसंद है normal beauty blender की तरह पानी से wet करने के बाद इसका भी size बड़ा हो गया मैं Maybelline Lumi Matte Foundation use कर रही हूँ इस foundation को मैं detail में भी review की हूँ और उस वीडियो का link आपको i button पर मिल जाएगा वापस आते है beauty blender पे तो मैं जितने भी सस्ते beauty blender ट्राई की हूँ उसके साथ हमेशा एक issue होता है कि wash करने के बाद वो hard हो जाता है और इसके साथ भी same चीज़ हुआ first use में ये सही था पर 2-3 wash के बाद ये hard हो गया है ये क्यू होता है मुझे exact reason नहीं पता चला और ये जादा product भी absorb कर रहा था ये दिखने में अच्छा है और trending lilac color का है पर इसका quality मुझे अच्छा नहीं लगा और मैं इसको दुबारा से नहीं खरीदने वाली हूँ next product है ये powder puff ये भी 79 रुपीज का है और इसमें 2 puff मिलता है इसका एक और pink color भी आता है ये बहुत soft है और decent product है इसका quality मुझे अच्छा लगा था लेकिन wash करने के बाद ये side से खुल गया है आप चाहते है तो इसको try कर सकते है क्योंकि इसका अच्छा quality है और क्या पता आपका puff साइट से ना खुले next product है ये cheeky shine highlighter मेरे पास है shade gold और इसका price है रुपीज 199 manufacturing rate है इसका March 2024 and use before है August 2026 लगबग 2 साल तक हम लोग इसको use कर सकते है तो open करते के साथ इसमें safety lid मिलेगा और ये packaging Swiss beauty के blush stick जैसा है ये creamy highlighter है एक दो बाद use करने के बाद ये smoothly glide होता है और इसका finish अच्छा है ये बहुत chunky नहीं है और बहुत natural भी नहीं लग रहा है आप इसको eyes पे भी लगा सकते हैं पर हलका सा ही लगाना क्योंकि इसमें self setting नहीं है तो ये eyes पे ज़्यादा लगाने से crease पढ़ सकता है इसमें बहुत हलका सा fragrance है जैसा cheap makeup में होता है और पता नहीं लोग क्यों नहीं बतारे इस बात को आप जब store पे जाओगे तो आप अच्छे से इसको test out कर कर लेना इसके smell के अलावा बाकी सब कुछ अच्छा है और आप इसको try कर सकते है next product है ये साटेन लिप्स्टिक मेरे पास है shade natural BR1 और इसका price है रूपीज 149 मेरे पास जो piece है वो थोड़ा सा तूटा हुआ था इसमें भी fragrance है पर highlighter से कम है और ये एक brown color का lipstick है ये highly pigmented creamy lipstick है और creamy lipsticks transfer होता है मुझे creamy lipstick ज़्यादा नहीं पसंद है इसलिए मुझे ये कुछ खास नहीं लगा अगर आपको ऐसे lipstick पसंद है जो lip line पे settle ना हो और उसका creamy formula हो तो आप इसको try कर सकते है price के according ये अच्छा product है मुझे excess product remove करने के बाद इसका shade ज़्यादा अच्छा लग रहा है next product है ये shimmer lip gloss मेरे पास है shade 03 clear इसमें 40 ml product है for rupees 99 मुझे ये product बहुत अच्छा लगा इसका fragrance अच्छा है और mild है ये thick lip gloss है और इसमें बहुत सारे fine glitters है आप इसको directly भी apply कर सकते हैं पर मैं इसको tint के ऊपर apply कर रही हूँ ये non sticky है और lips को glossy और shiny बनाता है ये कोई plumping lip gloss नहीं है and for rupees 99 मुझे ये product बहुत अच्छा लगा अगर अभी तक आपको video helpful लगा तो please like ये आपके लिए तो बिल्कुल free है पर मेरे channel को support करता है next है मेरे पास कुछ hair accessories और ये सारे rupees 79 each है first है ये solid black claw clip या फिर clutcher इसका quality मेरे expectation से ज़ादा अच्छा है मैं इतना ज़ादा अच्छा expect नहीं कर रही थी second है मेरे पास ये दो small size clutcher मैं highly recommend कर रही हूँ कि आप इनका hair accessories section ज़रूर try करना और last है ये thin rubber bands इसमें 20 pieces है for rupees 80 ये stretchable है और अच्छे quality का है second last product है मेरे पास ये nail color ये pack of 4 का set है मेरे पास है shade 05 naughty nudes इसमें brown और nude colors है normal size nail paint में 9 ml product होता है और इसका एक shade में 4.5 ml product है ये सारे nail paint छोटे size का है और ये set का price है rupees 199 मतलब एक nail paint 50 rupees का है इसमें 3 solid colors है और एक glitter nail paint है और इसका glossy finish है ये मेरे nails पे 2-3 दिन तक last किया है और ये worth trying product है last product है मेरे पास ये body spray spark for her मुझे fragrance का जादा idea नहीं है इसलिए मैं इसको अच्छे से समझा नहीं पाऊंगी कि ये कैसा smell करता है but for rupees 99 ये ठीक ठीक product है Zoodio के products लेने के लिए आपको इनका store जाना पड़ेगा ये भी online available नहीं है अगर आपको वीडियो helpful लगा तो please like and subscribe for more तब तक के लिए आप मेरे और वीडियो को check out कर सकते हैं मिलते हैं next वीडियो में Bye